करोना के समय में जंगता की सेवा करकर पूरे देश में अनुकरनी उदारन प्रस्तुत करने वाले आदनी उदाव ठाकरे जी मंद्परासीन पूर्वग्रिय मंत्री और मोधी सरकार ने चौदा महीने तक जिनको जेल में रखा भाई अनिल देश मुपजी लेकिन उनको जुका नहीं पाए मैं उनका अविनन्दन करता हूँ कांगरेस पार्टी के नेतागण विधागण आमाद्वी पार्टी के कारकरता साथियों नेताओ मैं महरास्टा की जनता को वर्धा की जनता को नमन करता हूँ अब जंदन करता हूँ आपने इतनी बड़ी तादाद में इस्रेली के अंदर इकथा होकर ये पताने का काम किया है कि अन्सीपी के प्रत्यासी अमल काड़े यहां से चुनाओ जीतने जा रहे हैं आप चुनाओ जीताने जा रहे हैं साथियों और दोस्तों आज क्या जुर्म कर रहे हैं मोदी जी दिल्ली के मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री को जेन में डाल दिया जेसाद में ने दिल्ली के लोवा के ले सिच्छा का इंतजाम किया बिजली का इंतजाम किया पानी का इंतजाम किया दवायों का इंतजाम किया नेंडर मोधी की सरकार केजरिवाल को इंसुलिन नहीं दे रही है दवा नहीं दे रही है ये जिन है जाती है इसका जवाब आप लोगों को देना है अपने वोज की ताकत से आपको इसका जवाब देना है हेमन सुरेम जारथंड के मुख्य मंत्री आदिवासी समाज के मेता उनको पकर के जैन में डा आज पूरे देश के अंदर पार्टियों को तोलने का काम कर रहे हैं बाला साहब की सिवसेना उधाव धाकरे जी की सिवसेना उनकी पीर कमान चोरी कर ली मोदी जी ने सरत पवार जी की घरी चोरी कर ली मोदी जी ने अरे ये घरी चोरी करने वाले पीर कमान चोरी करने वालों को जवाब देना है इनकी जमानते महारास्ता के अंदर जत्त कराने का काम करना है बोड़ो कराओगे कि नहीं कराओगे हाथ उठा के बताओ तैयार हो सिरसेला की तीर कमान चुडाली सरत्पवार जी की घरी चुडाली ये च्छत्रपती सिवाजी महाराज की धर्ती है और च्छत्रपती सिवाजी महाराज ने सबसे बड़ी एक ही सिछा दी है गद्दारों को माफी नहीं गद्दारों को गद्दारों को जिनोंने महारास्त की जंता के साथ गद्दारी की जिन्होंने हमारे इन दो नेताओं के साथ गद्दारी की जिन्होंने पाटियों को तोड़ने का काम किया उनकी जमानते जब्त करा के भेजना आप सब छत्रपती सिवाजी महराज के अन्याई हैं ये बताना और मोधी जी को कहना अब आपकी विदाई का समय आ गया है अब ये अनिल देश्मुक जी कह रहे थे उसके पहले हमारे नेता कह रहे थे मोधी जी की गारंटी मैं बताता हूँ मोधी जी की क्या गारंटी है मोधी जी की क्या गारंटी है मैं बताना चाहता हूँ आपको मोदी जी की एक ही गारंटी है एक ही गारंटी नरेंदर मोदी की गारंटी है जूट बोलने की गारंटी जूट बोलने की गारंटी गलत तो नहीं कह रहा हूँ गलत तो नहीं कह रहा हूँ बोले ते दो करोल नोकरिया नोजवानों को दे दे दिया क्या छूट बोला ना बोले ते किसानों की आए दो गुना हो जाएगी दो गुना हो गई क्या छूट बोला ना बोले थे इतना काला धनलाएंगे कि हर आदमी के खाते में कितना जमाँ हो जाएगा जोड से बोलिये पंदरा पैसे भी आपके खाते में नहीं है हमारी बेहनें हमारी माताएं जो यहाँ पे बैठी है इन्होंने अपने पती से छीपा कर धर के संदूक में 1500 की नोट जो रखी थी ये सोच के रख़ा था कि जब घर में कोई बीमार होगा ये पैसा काम आएगा जमीन का टुकला खरीद रहोगा ये पैसा काम आएगा बेटी की शादी होगी ये पैसा काम आएगा नेंदर मोडी जी ने कहा माता और बेहनो नोट बंदी है लाइन में लखके पैसा जमा कर दो वो भी आपका लोट लिया है वो भी पैसा आपको लोट लिया तो मोडी की गारंटी है जूट बोलने की गारंटी इसलिए मैंने भारती जंता पार्टी का नाम रखा है भारती जुटा पार्टी जुट बोलने वालों की पार्टी जुट बोलने वालों की पार्टी है कि नहीं है क्या नारा दे रहे हैं करें चार सो पार चार सो पार चार सो पार ये भात्पा वाले मोजी जी फर्जी नारा देने में मास्टर आदमी है याद रखना बंगाल में ग बोने पैतालिस पार पैतालिस पार पैतालिस पार आई आज सीट हरियाना में गए बोने पचातर पार पचातर पार पचातर पार आई चालिस सीट महरास्ता में आए बोने देल सो पार देल सो पार देल सो पार आई एक सो पाथ सीट मिजोरम में गए बोने इकिस पार इकिस पा पार चार सो पार चार सो पार महरास्ता वाले कह रहें तड़ी पार तड़ी पार तड़ी पार करना है कि ने करना है इनको तैयार है सब लोग तैयार है ना कहते हैं भरस्टा चार के खिलाप लड़ रहे हैं मैंने का मोदी जी और भारती जंता पार्टी के देता जब भरस्टा चार के खिलाब बोलते हैं तो लक्ता डाकू गबर सींग और उसामा बिन लादेन आहिंसा पर उख्देज दे रहे हैं। जितने भरस्टा चारी थे देजवर में सब को भारती जंटा पाटी में शामिल कर लिया। अजीद पवार पे भस्टा चार का रोप लगा लिया और भादपा के साथ सामिल किया छगन बुच्पल पे भस्टा चार का रोप लगाया भादपा के सामिल कर लिया असोग चोहल पे भस्टा चार का रोप लगाया भादपा के सामिल कर लिया मुकुल राय सुवेंदु अधिकारी हेमंत विस्ट सर्मा सबको भस्टा चार का रोप लगाया सबको भस्टा चार का रोप लगाकर भादपा में सामिल कर लिया पादपा का नारा है मोदी जी का नारा है जो जितना बड़ा भ्रस्ताचारी वो उतना बड़ा पतादिकारी गलत तुने कह रहा हूं मोदी वासिंग पाउडर से धुलदुल के साथ साफ करके भ्रस्ताचारियों को आगे बढ़ाने का काम भुद नरेंद्र मोदी जी कर रहा है और धुस्ताचार के खिलाब बोलते है प्रणान मंत्री जी आप से पुरा देश सवाल पूछ रहा है जब आप दोस साल के सासन के बाद आए हैं तो हम आप से पूछना चाहते हैं हमारे नौजवानों को अगनी वीर में डाल कर भारत की सीमा को कमजोर आपने क्यों किया भारत की सीमा को कमजोर करने का काम आपने किया चीन की घुस्पैद हो रही है बीस जवान हमारे सहीद हो गए आज आप से हम सवाल पूछना चाहते हैं महंगाई को आपने आस्मान पे पहुंचा दिया तो हजार चौदा में आपने मुझादी जी हमसे कहा था जब घर से निकलना तो घर का सिलंडर देखके निकलना मैं महारास्टा के लोगों आपसे कहने के लिए आया हो वर्दा के लोगों आपसे कहने के लिए आया हो गांदी की धंटी के आपसे कहने के लिए आया हो जब वोट देने के लिए जाना को भर का सिलेंडर जरूर देखके निकलना देखलोगे कि नहीं सिलेंडर देखके उदाव साहब ने मुझे कहा कि वर्दा वालों को पता देना म पोटर साइकिल भी देखके निकले गए 120 रुपए लीटर पिट्रोल भरवाया आपने 120 रुपए लीटर ट्यूपेल भी देखके निकलना है 100 रुपए का डीजल उसमें भरवाया संसो का तेल 200 रुपए लीटर आपको मिला महंगाई आस्मान पे आपने पहुचा दी बेरोजगारी पहुचा दी 15 रुपए अपने चन्द पूज़ी पती दोस्तों का माफ किया सारे 3 रुपए बैंक सेटल्मेंट के जरिए चन्द पूज़ी पत्यों का माफ किया और हिंदुस्तान के गरीब आदमी के हिस्थे में 82 करोड लोगों को आप पांच किलो रासन पे जिंदा रखते हो आप कहते हो मोदी जी भारत पांच्वी बड़ी अर्थ वेवस्ता है पांच्वी बड़ी अर्थ वेवस्ता है अरे पर कैपिटा इंकम के मामले में हम 142 वे अस्थान पे खड़े हैं शर्माती है ये सरकार सक्टा में बैची हुई है इसको उखाड कर ठेकना है भारत का संविधान बचाना है भारत का लोक्तंतर बचाना है और मोदी की ताना साही को हटाना है जिन लोगों ने सरक पवार जी के साथ गड़डारी की जिन लोगों ने उदो ठाकरे जी के साथ गड़डारी की वो मोदी की पार्टी जिसने महरास्टा की सरकार को गिराने का काम किया उसकी जमान ते जबत करा देना साथियो 41 seat पिछली बार आई थी उधो ठाकरेजी के सहयोग से 18 seat इंकी थी 23 seat बीजेपी की थी अगर यह 41 seat महरास्टा ने कम कर दी तो याद रखना फिर बीजेपी आने वाली नहीं है कम करोगे कि नहीं करोगे कम करोगे ना 41 seat कम करोगे ना भादपा की भादपा की 41 seat और जिसमें 18 इंकी थी अब की जितनी लिली है पूरी की पूरी आप सिवसेना को देना उधोसा आप को देना और जो इनके साथ पिछले बार में 18 seat इंके जुड़ी थी अब वो इंडिया गरबंदन के साथ वो seat जुड़ेंगी सरकार बनेगी मारास्टर की जय होगी छत्रपती सिवाजी महराज के सिद्धांतों पर हो आगे बढ़ेंगे और देश के सम्विधान को बहुत बड़ा खत्रा है अंत में एक बात कहके अपनी बात को खत्म परूँगा जिस तरह से आज नेताओं को गिरिफदार किया जा रहा है जेल में डाला जा रहा है जिस तरह से लोकतंत की हट्रा की जा रही है बिधायतों को तोड़ा जा रहा है E.D. का दर दिखाया जा रहा है C.B.I. का दर दिखाया जा रहा है बैसे एनिल देस्भुग जी चौदा महीने तक जेल में रहे संजे रावजी जेल में रहे मुझे जेल में रख़ा मैं कहना चाहता हूं मोदी जी छे महीने नहीं छे साल जेल में रख़ोगे हमारे मनोबल को और हाउसले को तोड़ रही पाऊगे तुम्हारी लाठ्मों से और मुकद्मों से हम ड़ते नहीं देश के संविधान को खत्रा है आज देश का संविधान खतम करने की कोशिस भाजपा के लोग कर रहे है इनका आयोध्या का कैनिदेड लल्लू सिंग जो सांसद है वो कहता है चार सो सीच दे दो संविधान बगलना है जोती मिर्दान की प्रत्यासी कहती है चार सो सीच दे दो संविधान बगलना है अनंत हेगरे इनका पूर्व केंदरी मंत्री कहता है चार सो सीच दे दो संविधान बगलना है मेरत से अरुल गोबिल प्रत्यासी है बीजे पीके कहते हैं चार सो सीट दे दो संविधान बगलना है मैं कहना चाहता हूँ जब तक हम लोग जिंदा है बाबा साहब डॉक्टर भीम राओं बेटर के संविधान को बगलने नहीं देंगे तुम संविधान बदलना चाहते हो तुम हमारे बोट की ताकत ठीनना चाहते हो तुम चुनाओ देश के अंदर खतम करना चाहते हो तुम आरक्षल की बवस्ता को खतम करना चाहते हो मोदी जी हम ये काम होने नहीं देंगे ना संविधान खतम होने देंगे न चुनाक खतम होने देंगे न ही आरक्षिय खतम होने देंगे देस के लोगों के साथ जो ने हो रहा है वो ने होता रहेगा आपने तस साल ताना साही कर ली, अब आपकी ताना साही का अंत होगा महरास्टा जागेगा, पुरा हिंडुस्टान जागेगा और मोधी जी का सफाया करने का पाम, उनकी पार्टी का सफाया करने का काम करेगा बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, इंकलाब